अनुरादरजी हर साल की तरह इस साल भी आप क्या देवी बैटने वाली है क्या कुछ तैयार है क्या कुछ प्लानी हो रहा है मुझे लगता है कि हर साल जैसे मातरानी आती है तो एक अपने साथ नहीं उर्जा लेके आती है और कई बार यह देखते हैं मैंने इस साल भी और इवन लास्ट भी इस साल काफी मतलब वायरल हुआ था और तबहें ठीक नहीं थी और भी कई सारे मतलब है health related issues इतने रहे और कई बार सोचने पर मजबूर होते हैं कि कैसे होगा क्या होगा लेकिन जैसे जैसे दिन नजदीक आते हैं कि मातरानी आके बैठने वाले तो अपने आप से वह उर्जा आती है एक positivity आती है और यही अच्छल मतलब होता है नवरा त तो वह उर्जा वापस से आने में मदद होती है तो वाकी तैयारिया तो वही है इस साल खास तोर पे अभी जो चोटे चोटे ने अभी बड़े हो वह उनके भी तो तीन-दोतीन बच्चे है तो जितने हमारे फैमिली के मेरे नीसे और नेव्यूस है अब बड़े हो गए है तो उनको जिम्मीदारी दिया कि भही आप अपने हिसाब से आप देखो कि इस तरह से सब को करुएंट हो और सब आननदा इस तरह से करें तो देखें मतलब मतारा नि अच्छे से कराये अपकी मता की आपकर मता की विश्श्क रूपार रही है स्टार्टिंग से मेरे नहीं कि आपका विशेस हैं बारे में गुछ बताना चाहेंगे यह बज़ घर में कोई मेरे पैरेंट लो हुआ है नहीं अचैन्ले मांप मेरे फेस्टिवल में लेके गया थेón मांप मॉक्तून, पेश शिरियके मीट बताना है मैं उनके साथ गई थी मुझे लगता मैं कुछ चार पांच साल की थी तो वहां से मैं एक चोटी प्लास्टी के लेकिए थी लेकिन वह अमबाजी तो इसे कुछी दो लाइने सुनाएंगे महाद सारी तूने मुझे बुलाया शेरा वाली मैं आया मैं आया जोता वाली तूने मुझे बुलाया शेरा वाली मैं आया मैं आया जोता वाली तैंक यू सो मच और आप सभी को आप सभी फैमेली मेंबर को हपी नवरात्री